दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं गर्भवती महिला में लड़का होने के 20 लक्षण। दोस्तों, ये लक्षण केवल लड़का होने पर ही दिखाई देते हैं। इनमें से अगर आप में पाँच लक्षण भी दिखाई देते हैं तो आप 99 परसेंट श्योर हो सकते हैं कि आपके घर में आने वाली जो संतान है वो एक लड़का ही होगा। दोस्तों, आज के समय में देखिए लड़का लड़की में कोई भी फ़र्क नहीं है, लेकिन सभी में यह जिज्ञासा रहती है कि हमारे घर में जो आने वाली संतान है वो एक लड़का होगा या लड़की होगी। तो दोस्तों, ये वीडियो केवल आपकी जिज्ञासा को दूर करने के लिए बनाई गई है। अगर ये लक्षण आप में दिखाई देते हैं तो आप एक अंदाज़ा ज़रूर लगा सकते हैं। दोस्तों, उन 20 लक्षणों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको केवल लड़का होने के लक्षण बता रहे हैं। सर से पाँव तक कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं जब घर में लड़का होता है, तो आप इन लक्षणों को ध्यान से सुने, पूरी वीडियो को ध्यान से देखें, तभी आप समझ पाएंगे। सबसे पहला लक्षण है दोस्तों, बालों का तेजी से बढ़ना। अगर आपके बाल तेजी से बढ़ रहे हैं, आपके बाल घने हो रहे हैं, यानी पहले से कम टूट रहे हैं, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको भूख ज़्यादा लगती है, अलग-अलग चीज़ों का मन करता है, अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा रहती है, यानी शुरुआती दिनों से लेकर अगर आपको डिलीवरी तक एसिडिटी की प्रॉब्लम, यानी कलेजे में, सीने में जलन होना, तेजाब बनना, इस तरह की प्रॉब्लम अगर आपको रहती है तो यह लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। अगला है दोस्तों, अगर आपके मूड में बार-बार चेंज आता है, यानी आपको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है और कई बार आपको छोटी-छोटी बातों पे खुशी होती है, यानी आपका जो स्वभाव है काफ़ी चिड़चिड़ापन हो गया है, आपको अपने मूड में मतलब बार-बार चेंजेस दिख रहे हैं, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको उल्टियाँ कम हो रही हैं तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है। अगर आपको उल्टी जैसा लग रहा है लेकिन आपको उल्टियाँ नहीं हो रही है तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है। अगला लक्षण है दोस्तों, देखिए गर्भवती महिला के चेहरे पर स्किन कलर में काफ़ी चेंजेस आता है। अगर आपका जो स्किन का कलर है वो डल हो गया, यानी आपका जो चेहरा है पहले से डल हो गया है, आपके चेहरे पर मुहासे झाइयाँ अगर आ गई हैं तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। गर्भवती महिला के देखिए हाथ पैरों में भी काफ़ी चेंजेस आते हैं। अगर गर्भवती महिला के हाथ पैर मोस्टली ठंडे रहते हैं तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, अगर आपके हाथ पैरों में और आपकी जो फेस है उसमें जो छोटे-छोटे बाल होते हैं अगर उनकी ग्रोथ बढ़ने लगी है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है।
अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला के पैरों के आकार में बदलाव आया है, उसका कलर चेंज हुआ है, यानी अगर आपके पैरों में दर्द हो रहा है, स्वेलिंग आ गई है, सूजन आ गई है, ये लक्षण देखिए बेटा होने का माना जाता है। और ये लक्षण अधिकतर छठे सातवें महीने में ज़्यादा दिखाई देते हैं, क्योंकि जब गर्भ में लड़का होता है तो उसका वेट ज़्यादा होता है, जिसका दबाव आपके पैरों पर पड़ता है, जिस वजह से आपके पैरों का मतलब आकार बदल जाता है, पैरों में दर्द रहता है और स्वेलिंग की दिक्कत आती है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला की जो बच्चे की मूवमेंट है, अगर उसने देरी से शुरू करी है, यानी पाँचवें महीने से उसने हलचल शुरू करी है, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। छठे सातवें महीने से अगर आपको यूरिन की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रही है, यानी आपको बार बार पेशाब आ रहा है और पेशाब का कलर है वो बहुत ज़्यादा डार्क कलर में है, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, आखिरी के तीसरे महीने, तीन महीने जो होते हैं गर्भवती महिला के लिए बड़े ही मुश्किल होते हैं। उन दिनों में अगर आपको बार बार वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो रही है या आपके इंटरनल पार्ट पर आपको खुजली हो रही है, दर्द हो रहा है, तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। क्योंकि जब गर्भ में लड़का होता है तो उसका वेट ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से आपके इंटरनल पार्ट पर मतलब आपको दर्द होता है, उसकी वजह से मतलब वाइट डिस्चार्ज ज़्यादा होता है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर गर्भवती महिला के रीढ़ की हड्डी में ज़्यादातर दर्द रहता है या पैरों में दर्द रहता है या नाभि के नीचे वाले हिस्से में ज़्यादातर दर्द रहता है, तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, आप एक लक्षण अपनी सोनोग्राफी जो रिपोर्ट आती है उसमें भी होता है, आप बच्चे की हार्ट बीट ज़रूर चेक करें। अगर उसमें बच्चे की हार्ट बीट 140 से कम है तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, इस लक्षण को आप कई बारी नोटिस कर सकते हैं। जब गर्भवती महिला चलने के लिए या बैठकर उठने के लिए सीधे हाथ का मतलब सहारा लेती है और चलने के लिए सीधे पैर को आगे बढ़ाती है, यानी राइट लेग को आगे बढ़ाती है, तो यह लक्षण देखिए बेटा होने का माना जाता है और इस लक्षण को आप कई बारी नोटिस कर सकते हैं। दोस्तों, अगर गर्भवती महिला की जो नाभि है उसका कलर चेंज हो गया है, डार्क कलर हो गया है या नाभि बाहर आ गई है, तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपकी नाभि लाइन ऊपर से नीचे तक बिल्कुल सीधी है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, गर्भ में जब लड़का होता है तो ब्रेस्ट में भी काफ़ी चेंजेस आते हैं। अगर चौथे पाँचवें महीने से आपके ब्रेस्ट में ज़्यादा दर्द हो रहा है या आपकी राइट वाली ब्रेस्ट का आकार बड़ा है और निप्पलों का जो कलर है वो बहुत ज़्यादा डार्क है, तो यह लक्षण बेटा होने का माना जाता है।
इस लक्षण को भी आप देखिए कई बार नोटिस कर सकते हैं। अगर गर्भवती महिला ज़्यादातर अगर बाईं करवट से सोना आरामदायक लगता है, बाईं करवट से ज़्यादा सोती है तो यह लक्षण भी बेटा होने का माना जाता है। दोस्तों, अगला और आखिरी जो लक्षण है, अगर गर्भवती महिला को बार बार स्वप्न में अगर मेल जेंडर के फल जैसे केला, सेब, अमरूद, पपीता इस तरह के फल दिखाई दे रहे हैं, या फिर आपको स्वप्न में अंधेरे में दीपक जलता हुआ दिखाई देता है, या सूर्य के दर्शन होते हैं, या फिर आपको कोई दूध देता हुआ दिखाई देता है, या नारियल आपको दिखाई देता है तो यह लक्षण हंड्रेड वन परसेंट बेटा होने का ही माना जाता है। तो दोस्तों, ये हमने कई सारे आपको लक्षण बताए हैं। इनमें से पाँच लक्षण भी आप पर मैच करते हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपके घर में आने वाली जो संतान है वो एक लड़का ही है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।